नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके आज की इस क्लास में हम आप सभी के लिए लेकर के आए हैं UP police constable re exam 2024 के लिए Reasoning की एक बेहतरीन क्लास। प्यारे दोस्तों, आज की इस क्लास में हम Reasoning का practice set number UP police re exam से रिलेटेड हमने Reasoning के बहुत ही शानदार प्रश्नों को पिछली क्लासेस में कवर किया है। तो दोस्तों बात करते हैं आज की इस क्लास की। बहुत ही शानदार प्रश्न हमने आज की इस क्लास में शामिल किए हैं, जैसे कि क्वेश्चन नंबर नंबर एक आप सभी के सामने है। जैसा कि हमने थंबनेल में देखा था, प्रश्न नंबर एक कहा गया है, निम्नलिखित प्रश्न में पहली संख्या का दूसरी संख्या से वही संबंध है जो तीसरी संख्या का चौथी संख्या से ज्ञात कीजिए। चलिए बताते हैं। प्रश्न में लिखा गया है दोस्तों, अगर जामा मस्जिद, क्या लिखा है प्यारे दोस्तों, लिखा गया है जो जामा मस्जिद है, अगर इसका संबंध किससे है, इसका संबंध प्यारे दोस्तों अगर दिल्ली से है, किससे है, दिल्ली से है, तो बताओ प्यारे दोस्तों रेड स्क्वायर का संबंध किससे होगा। प्यारे दोस्तों रेड स्क्वायर बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर। देखो अगर बात करते हैं इस प्रश्न के बारे में, अगर हम इस प्रश्न के बारे में बात करते हैं, ठीक है, इस प्रश्न के बारे में बात करते हैं तो इसका जो सही उत्तर बनेगा, देखो बात करिए यहाँ पर जामा मस्जिद जो है एक प्रकार की कह सकते हैं बिल्डिंग है, या कह सकते हैं एक भारत की प्रसिद्ध मस्जिद है, ठीक है, याद रखेंगे। उसी प्रकार रेड स्क्वायर नामक बिल्डिंग या रेड स्क्वायर नामक प्रसिद्ध स्थान कहां पर है ये बताना है। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर बनेगा वो बन जाएगा मास्को। क्या बन जाएगा, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मास्को। मास्को कहां पर पड़ता है, रूस में पड़ता है। हाँ सर, ये वही रूस है जहां के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन हैं, वही पुतिन जो वर्तमान में यूक्रेन पर धमाके धमाके किए जा रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से जोड़ जोड़ के याद कर लेंगे। जिस तरह से जामा मस्जिद हमारी दिल्ली में स्थित है, उसी प्रकार रेड स्क्वायर कहां पर, मास्को में स्थित है। और मास्को किसकी राजधानी है सर, रूस की राजधानी है। जीएस में भी प्रश्न पूछा जाता है। चलिए अगले प्रश्न में आ जाते हैं। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब होगा। क्वेश्चन नंबर दो, एक बेहतरीन सा प्रश्न है। बोला गया है निम्नलिखित प्रश्न में तीन विकल्प एक समान है जबकि एक अलग है, विषम विकल्प को ज्ञात कीजिए। यहां पर हमें क्या करना है, विषम विकल्प फाइंड आउट करना है। चलिए दोस्तों इसको गौर से समझेंगे। पहले ऐसे प्रश्न में करना क्या होता है, देखो यहां पर जो आपको अक्षर दिए गए हैं इन अक्षरों का स्थानीय मान लिखना है। कैसे लिखेंगे सर, डी कितने पर होता है, चार पर होता है। ई कितने पर, पांच पर होता है। बी कितने पर होता है, तो आप बोलेंगे सर बी हमारा दो पर होता है। इसी प्रकार यहां पर आगे लिख लो, एच कितने पर, नौ पर होता है। आई के, सॉरी माफी चाहेंगे, एच हमारा कितने पर होता है, आठ पर होता है। आई कितने पर, नौ पर होता है। एफ कितने पर होता है भैया, छह पर होता है, ठीक है, इस तरह से। इसके बाद गौर से देखो, इसके बाद एक और देखो क्या है, एन कितने पर होता है सर, चौदह पर होता है। ओ कितने पर होता है, पंद्रह पर होता है। और यहाँ पर जो एल दे रखा है ये कितने पर है, बारह पर है दोस्त। इसके बाद नीचे वाला देख लो, लास्ट वाला, लास्ट वाला देखने जाओगे तो पता चलेगा आर कितने पर सर, अठारह पर हो जाएगा। उसके बाद टी कितने पर, ट्वेंटी पर हो जाएगा। उसके बाद पी कितने पर, सिक्सटीन पर।
तो गौर से अगर प्यारे दोस्तों आप यहाँ पर प्रश्न को देख लेंगे तो हमें अंतर से ही कुछ ना कुछ पता चल जाएगा। गौर से देखिए, यहाँ पर चार में एक जुड़ेगा, चार में एक जुड़ेगा, कितना जुड़ेगा? एक, पांच हो जाएगा। आठ में एक जुड़ेगा, कितना जुड़ेगा? एक। उसके बाद चौदह में कितना जुड़ेगा? एक जुड़ेगा। भैया यहाँ पर तो अठारह में तो दो जुड़ रहा है। हम देखेंगे अगर गौर से तो तीन ऐसे विकल्प हैं ए, बी और सी, जिनमें पहली और दूसरी जो अक्षर हैं उनके बीच में एक जुड़ रहा है, जबकि विकल्प नंबर डी में कितना जुड़ रहा है पहले दूसरे अक्षर में? भैया दो जुड़ रहा है। इस कारण कौन सा विकल्प विषम है? भाई डी वाला विषम है। कौन सा बताएंगे? सर डी वाला विषम बताएंगे, इस बात को याद रखेंगे। इसके अतिरिक्त आगे भी चेक कर सकते हो। आगे क्या है भैया, पांच में से तीन चला जाए अगर तो दो बचेगा, नौ में से अगर तीन चला जाए छह बचेगा, पंद्रह में से तीन चला जाए तो बारह बचेगा, और बीस में से तीन चला जाए तो सत्रह बचना चाहिए, चूंकि यहाँ पर सोलह है तो भी विषम है। तो क्या बोलेंगे सर, डी ऑप्शन जो है वो हमारा इसका विषम उत्तर है, इस बात को याद रखेंगे। अगले प्रश्न में आ जाइए। अगला प्रश्न कोडिंग डिकोडिंग का एक बेहतरीन प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर यहां पर देखेंगे हम तीन को। लिखा गया है किसी सांकेतिक भाषा में अगर कावेरी को ये लिखा जाता है तो मैसूर का कोड क्या होगा। तो प्यारे दोस्तों सबसे पहले तो हम देखेंगे कावेरी को किस तरह से V A K I R E लिखा गया है। गौर से देखो, मैं अगर यहां पर कावेरी को लिखूंगा के ए, उसके बाद क्या है दोस्तों वी है, ठीक है, के ए, उसके बाद क्या है वी है, उसके बाद क्या है ई है, ठीक है, उसके बाद क्या है आर है और आई है। तो दोस्तों अगर गौर से आप देखेंगे, अगर यहां पर आप गौर से देखेंगे तो कावेरी में कितने लेटर हैं भैया, गौर से चेक कर लो, तीन ये रहे, तीन ये रहे, छह लेटर हैं। और इन छह लेटरों को उसने इस तरह से प्रश्न ने घुमाया है कि उसने क्या किया है, तीन तीन लेटरों का पेयर बनाया। देखो तीन तीन लेटरों का अगर पेयर बनाएंगे तो दोस्तों यहां से हम पकड़ें वी से, वी के बाद ए, ए के बाद के, ये क्रॉस पैटर्न पहले तीन लेटरों में हो गया। क्या हो गया दोस्त, पहले तीन लेटरों का बेहतरीन सा क्रॉस पैटर्न चला है, बेहतरीन सा क्रॉस पैटर्न है जिसमें हमें क्या किया गया है, हमें किया गया है लास्ट, देखो तीन का अगर देखें के ए वी का, तो इसमें लास्ट कौन सा बनेगा, वी बनेगा। वी के बाद बीच का बीच में रहने दिया, के को यहां पर ले आए। ठीक उसी प्रकार, ठीक उसी प्रकार इन तीन लेटरों का भी किया गया है, यहां पर इस तरह से, इस तरह से ये भी किया गया है। अगर गौर से आप देखेंगे, गौर से I R क्या हो जाएगा, एक मिनट, क्या हो जाएगा दोस्त, आई हो जाएगा, आर का आर रहने देंगे और ई को लास्ट में ले आएंगे। तो क्या दोस्तों यही लिखा गया है कावेरी को, बताओ। आप बोलेंगे V A K I R E, तो यहां पर भी आपका V A K I R E है, तो यही तो लिखा है। आप बोलेंगे हाँ सर यही लिखा है। इसका मतलब क्या है, कोड हमें किसका बताना है, गौर से देखो मैसूर का, तो मैसूर में कितने लेटर हैं अगर देखें M Y, M Y S, ठीक है, ओ आर और ई। दोस्तों यहां पर भी अगर देखेंगे तो यहां पर भी छह लेटर हैं, तो क्यों ना हम इसका सेम टू सेम तीन तीन का पैटर्न बना लें। तीन तीन का पैटर्न वो भी क्रॉस में होना चाहिए। कैसे होना चाहिए, तीन तीन का पैटर्न तो होना चाहिए पर क्रॉस में होना चाहिए भैया। कैसा होना चाहिए, क्रॉस में, इस तरह से।
इस तरह से होना चाहिए। तो बना दो जल्दी से, बनाओगे तो दोस्तों एस से शुरुआत होगी विकल्प की। एस वाई का बीच में वाई और एम को लास्ट में ले जाओ, यहाँ पर ई आ जाएगा, आर का बीच में आर और लास्ट में ओ ले जाओ, तो S Y M E R O, S Y M E R O देखेंगे तो कहीं भी नहीं है। इसका मतलब कुछ ना कुछ गड़बड़ है। इसका मतलब क्या है, S Y, S Y M, S Y M कहीं पर दे रखा है, एस वाई एम, उसके बाद क्या है, ई आर ओ। ओ हो हो, कुछ तो गड़बड़ है। मैसूर को हमने कहीं गलत लिखा है, M Y S O, M Y S O R E. तो दोस्तों यहाँ पर ऐसा ही पैटर्न तो चल रहा है हम लोगों का, यही पैटर्न तो चल रहा है। कोई ऑप्शन है क्या, कुछ गड़बड़ हो रही है? जल्दी से बताओ, कुछ गड़बड़ हो रही है क्या? लास्ट में तो यार दोस्त आपका क्या आना चाहिए, ओ आना चाहिए। क्योंकि लास्ट में हमारा यहाँ पर ये वाला ई है और यहाँ पर ये ओ है, तो ये हमारा लास्ट में ओ आना चाहिए। तो कहीं ना कहीं ये ऑप्शन सारे के सारे गड़बड़ हैं। एक बार इसको चेक करते हैं। इस प्रश्न में प्यारे साथियों आप एक लोग एक ऑप्शन और बना लो, ठीक है। यहाँ पर आप लोग क्या करेंगे, एक ऑप्शन और बना लेंगे जिसको हम अगर नाम दे दें ई वाला ऑप्शन, ठीक है। ये ई वाला ऑप्शन हमारा सही होगा, ये चारों के चारों गलत हैं। यहाँ पर चारों के चारों मिसटाइप हो गए हैं, इस बात को आप सभी याद रखेंगे। आपको पीडीएफ में सुधरे हुए मिल जाएंगे। उत्तर बनेगा विकल्प नंबर ई, ठीक है। अगले प्रश्न में आ जाइए। क्वेश्चन नंबर चार भी एक कोडिंग डिकोडिंग का बेहतरीन प्रश्न है। कहा गया है यदि एटी को बीस लिखा जाता है, बी ए टी को चालीस लिखा जाता है और कैट का कोड क्या होगा, यानी कि कैट को किसके समान लिखा जाएगा, ऐसा बताना है। तो प्यारे दोस्तों इस प्रश्न को गौर से देखो। एटी, एटी अगर देखें यहाँ पर ए और टी को, ए और टी को अगर देखते हैं हम लोग तो ए और टी को बीस कैसे लिखा गया है, बस ये देख लो बीस कैसे लिखा गया है। तो आप बोलेंगे सर ए एक पर होता है और टी हमारा ट्वेंटी पर होता है, अगर इन दोनों का आपस में गुणा कर दें तो बीस एकम बीस हो जाएगा। आप बोलेंगे हाँ सर, क्या यही लॉजिक आगे भी चला है? देखो बी ए टी में, बी ए टी बैट को क्या लिखा है भैया, चालीस लिखा है, तो बी कितने पर, दो पर होता है, ए कितने पर, एक पर होता है और टी कितने पर, ट्वेंटी यानी बीस पर होती है। तो बीस एकम बीस दूनी चालीस, ये भी लॉजिक हमारा फॉलो कर रहा है। तो यही लॉजिक प्यारे दोस्तों हमारा आगे भी चलेगा, किसमें, कैट में। तो सी ए और टी, ठीक है, सी होता है प्यारे दोस्तों तीन पर, ए होता है एक पर, टी होता है ट्वेंटी पर, ठीक है, बीस एकम बीस तिया साठ। तो इसका जो कोड आएगा यानी कि जो हमारा कैट होगा, कैट का जो कोड आएगा वो प्यारे दोस्तों विकल्प नंबर सी साठ आएगा, इस बात को याद रखेंगे। क्या आ जाएगा, विकल्प नंबर सी साठ आ जाएगा, ठीक है। करना क्या है, जो भी स्थानीय मान होगा उनका आपस में गुणा कर दो, उत्तर हमारा आ जाएगा। अगले प्रश्न में आते हैं। अगला प्रश्न प्यारे दोस्तों ब्लड रिलेशन का एक बेहतरीन सा प्रश्न है, जिसे हम बोलेंगे प्रश्न नंबर पांच। बोला है रामा आयुष का भाई है, सीता जिग्नेश की पत्नी है, आयुष सविता की पति है। आयुष सविता की पति है, अरे आयुष सविता का पति होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर आप इसको थोड़ा सा सुधार लो, ये तो मिस टाइपिंग है दादा, क्या है यहाँ पर आयुष सविता का पति है, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। तो आयुष को हमने सविता का पति बना दिया। कह रहा दुर्गा जिग्नेश की पुत्री है, दुर्गा जो हो जाएगी जिग्नेश की पुत्री, जिग्नेश रामा के पिता हैं, दुर्गा का सविता से क्या संबंध है। चलिए देखो इसको गौर से देखते हैं। पहली लाइन, रामा आयुष का क्या है भैया, भाई है, तो रामा जो हो जाएगा वो किसका भाई बनेगा, आप बोलेंगे रामा भाई बनेगा आयुष का, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे, रामा भाई बन जाएगा आयुष का, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। आयुष चूंकि एक नाम है और लड़के का नाम होता है तो इसको हम लड़का बना देंगे, ठीक है, अपने मन से। रामा जो होगा वो आयुष का भाई हो जाएगा, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। अब देखो रामा से रिलेटेड एक लास्ट में लाइन दे रखी है, जो जिग्नेश हैं वो रामा के पिता हैं, तो मैं जिग्नेश को पिता बनाऊंगा, जिग्नेश को पिता बनाऊंगा किसका, भैया रामा का, ठीक है। क्या बनाऊंगा मैं इस जिग्नेश नाम के शख्स को, जो ये जिग्नेश नाम का शख्स है जिग्नेश, ये पिता किसका बन जाएगा, रामा का, तो ऊपर वाली पीढ़ी में आएगा, चूंकि पिता है तो प्लस लगेगा। और अब देखो सेकंड लाइन, सीता जिग्नेश की पत्नी है। अब भैया जिग्नेश की शादी करानी पड़ेगी, किससे करानी पड़ेगी, चूंकि सीता से, प्रश्न में बोला है जो सीता नाम की लड़की है वो क्या है, जिग्नेश की पत्नी है, तो मैंने जिग्नेश की पत्नी चूंकि महिला है माइनस लगा दिया। आयुष सविता का पति है, तो क्या बोला है, आयुष नाम का जो शख्स है वो सविता का पति है, तो आयुष की भी भैया शादी करवानी पड़ेगी, वो किससे शादी होगी, सविता से होगी, तो हम इसको यहाँ पर सविता बना देते हैं, ठीक है, यहाँ पर सविता बना देते हैं। सविता चूंकि एक महिला है, क्योंकि पति आयुष हो गया तो पत्नी कौन हो जाएगी, सविता हो जाएगी। अब आगे बोला है दुर्गा, ये देखो ये लिखा है दुर्गा, दुर्गा जिग्नेश की पुत्री है, तो दुर्गा नाम की जो लड़की है वो किसकी पुत्री है, भैया जिग्नेश की पुत्री है। तो जिग्नेश की पुत्री अगर बनेगी दुर्गा, तो वो क्या इनकी भाई और बहन की, ये दोनों जो भाई हैं रामा और आयुष, इनकी बहन नहीं बन जाएगी? अगर जिग्नेश के पुत्र हो गए रामा और आयुष, तो इनकी बहन कौन बन जाएगी, दादा दुर्गा बन जाएगी, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। तो मैंने दुर्गा को बहन बना दिया किसका, रामा और आयुष का। क्यों? क्योंकि जिग्नेश की पुत्री है और ये पता है जिग्नेश के दोनों के दोनों क्या है, पुत्र हैं, तो ये क्या हो जाएंगे, तीनों आपस में भाई बहन हो जाएंगे। प्रश्न में हमसे पूछा गया है, प्रश्न में क्या पूछा है गौर से देखना होगा। प्रश्न में पूछा गया है साथियों, कहा कि दुर्गा का सविता से क्या संबंध है, तो से लगा है सविता के साथ, ये रही सविता। सविता दुर्गा को क्या बोलेगी, सविता बोलेगी मेरे पति और मेरे पति की जो बहन होगी, प्यारे दोस्तों पति की जो बहन होती है वो कौन होती है, ननद होती है। ये तो गलत गलत लिख दिया, ननद, ठीक है, इस तरह से क्या होती है ननद, जिसे अपनी देहाती भाषा में बोलते हैं नंद, यानी कि हमारे मम्मी की जो ननद होगी वो हमारी बुआ होती है, ठीक है, इस तरह से बोल सकते हैं। तो सविता से दुर्गा का क्या संबंध है, तो सविता बोलेगी दुर्गा को मेरे पति की बहन अर्थात ननद, आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न में आ जाइए। अगला प्रश्न प्यारे दोस्तों क्वेश्चन नंबर छह है, इसको देखिए, बोला गया है चार विकल्प, सॉरी निम्नलिखित चार शब्दों में से तीन शब्द किसी न किसी प्रकार से एक समान है, एक शब्द असमान है, असमान शब्द का चयन करें।
पूछताछ करना, विचार करना, खोजना और जांचना, इनमें से बताओ कौन सा विषम होगा। तो प्यारे दोस्तों अगर गौर से देखेंगे तो यहां पर जो विकल्प नंबर दो आया है, जो विकल्प नंबर दो आया है ये किसको दर्शा रहा है? थिंकिंग को दर्शा रहा है। किसको? थिंकिंग को, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। तो ये थिंकिंग को दर्शा रहा है, जबकि पूछना, खोजना और जांचना ये तीनों के तीनों विकल्प हैं सर्चिंग को दर्शा रहे हैं। किसको? सर्चिंग को, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। तो यहां पर जो विषम बनेगा वो विचार करना यानी कि थिंकिंग, विकल्प नंबर बी विषम बन जाएगा। जबकि तीन विकल्प पूछना हो जाएगा, जैसे कोई खो गया उसको खोजने निकल जाते हैं, उसको जांचने निकल जाते हैं, कभी कभी पूछने लगते हैं कोई मिला है, तो इस तरह से ये तीन अलग हो जाएंगे, विकल्प नंबर बी अलग हो जाएगा। अगले प्रश्न में आइए, क्वेश्चन नंबर सात को देखेंगे। कैलेंडर का एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, बोला यदि किसी महीने की दो तारीख को रविवार पड़ती है, दो तारीख को रविवार पड़ती है, देखो फिर से मिस टाइपिंग कर दिया है, रविवार पड़ना चाहिए यार, दिन होते हैं ये तो पुरुष में आते हैं सारे के सारे, ठीक है, जो रविवार पड़ता है, ठीक है, दो तारीख को रविवार पड़ता है तो उसी महीने की इकतीस तारीख को कौन सा दिन होगा। तो प्यारे दोस्तों उसने सीधा बोला है, क्या बोला है प्रश्न में हमसे सीधा बोला गया है यदि दो तारीख को, यानी कि दो दो तारीख है उसको कौन सा दिन है, उसको दिन है रविवार, ठीक है, कौन सा दिन है? रविवार। और हमसे क्या पूछा है? इकतीस तारीख का दिन। किसका पूछा है? इकतीस तारीख का। भैया बता सकते हो, ये तो आसान क्वेश्चन हो गया यार। उसी महीने में ऐसा तो कुछ कहा नहीं कि अगले महीने, दूसरे महीने, तीसरे महीने, उसने सीधा बोला है किसी महीने की दो तारीख को रविवार है, उसी महीने में, उसी महीने में इकतीस तारीख को कौन सा दिन होगा। तो दिनों का अंतर देखो कितना है, उनतीस दिन का अंतर है। विषम के आधार पर सात से भाग लगा के निकाल लेंगे, सात से भाग लगाओगे रिमाइंडर कितना आएगा? एक, और इसी रिमाइंडर को इस रविवार में जोड़ देंगे तो दिन कौन सा आ जाएगा हमारा? इकतीस को जो दिन आएगा वो प्यारे दोस्तों सोमवार आ जाएगा। कौन आ जाएगा? सोमवार। इस बात को याद रखेंगे। और सोमवार विकल्प नंबर डी में आएगा। कहां पर? विकल्प नंबर डी में। गौर से समझो, जब भी ऐसा प्रश्न पूछा जाता है, उसने कहा दो तारीख को रविवार है, तो मैंने कहा हमसे पूछा गया है इकतीस, हमने क्या सोचा, हमने कहा दो को तो रविवार है, इकतीस को पूछना है, तो भैया दो और इकतीस के बीच का अंतर कितना आया? आप बोले सर उनतीस आया, और उनतीस में हमने सात से भाग लगाया। अब सर आप बोलेंगे, बहुत सारे नए स्टूडेंट जो होंगे कि सर सात से भाग ही क्यों लगाया, जो पुराने हैं वो जानते हैं। सात से भाग प्यारे दोस्तों इसलिए लगाया क्योंकि हर सातवें दिन के बाद में अगला दिन रिपीट हो जाता है। हर सातवां दिन क्या होता है, आपस में रिपीट होता है, ठीक है। तो हमने कहा उनतीस दिन में अगर सात से भाग लगा लें तो रिमाइंडर एक आ जाएगा, और इसी एक रिमाइंडर को, इसी एक रिमाइंडर को रविवार में जोड़ देंगे तो इकतीस तारीख का जो दिन आएगा विकल्प नंबर डी सोमवार आ जाएगा, याद रखेंगे। अगले प्रश्न में आ जाइए, क्वेश्चन नंबर आठ, बताइए कितने त्रिभुज स्थित हैं। एक बेहतरीन सी आकृति आप सभी के सामने है, कहा गया है दी गई आकृति में कितने त्रिभुज हैं। बिना किसी देरी के गिनने लगते हैं, उससे पहले एक ट्रिक जान लो। ट्रिक क्या होती है साथियों, देखो जब भी एक इस तरह का त्रिभुज दिखाई दे तो बताओ कितने हैं। आप बोलेंगे इसमें भी कोई पूछने वाली बात है, यहाँ पर तो सर एक ही दिखाई दे रहा है। इसके बाद मैं कहूँ एक लाइन ड्रॉ कर देता हूँ, अब बताओ कितने हैं। तो आप बोलेंगे सर एक और दो, दो हो गई, लेकिन यहाँ पर गड़बड़ हो गई। गड़बड़ क्या हो गई प्यारे दोस्तों, यहाँ पर आपने नहीं गिना एक और त्रिभुज। देखो एक त्रिभुज दो त्रिभुज, ये तो सीधे गए, कौन से, एक तो ये वाला हो गया, ठीक है, और एक जस्ट अपोजिट वाला हो गया, ये दो हो गए, जबकि आपने सबसे बड़ा वाला छोड़ दिया, तो यही कारण है हमारा गलत हो जाता है। तो ट्रिक क्या है, इन दोनों को आपस में नंबर जो दिए हमने इनको जोड़ दो। एक और दो कितना होता है जोड़ के, एक और दो जोड़ के होता है तीन। तो ऐसी जब भी आकृति आएगी तो कितने त्रिभुज बताएंगे, आप लोग बोलेंगे कि तीन हो जाएंगे सर, जब भी ऐसी आकृति आती है। तो मैं आपसे कहूं क्या ऐसी आकृति इसमें कहीं पर छुपी है, ये जो आकृति दी गई है, आप अगर गौर से देखेंगे, थोड़ी सी नजरें झुकाएंगे, नीचे की ओर जाएंगे, तो ये आकृति उल्टी बनी हुई प्रतीत हो जाएगी आप लोगों को। ये आकृति उल्टी बनी हुई प्रतीत हो जाएगी जो मैंने बनाई। इसके बाद आप यहाँ पर नंबर देंगे एक और दो, तो आप बोलेंगे सर तीन, चूंकि ये लॉजिक अभी समझा है। क्या है, कितने हो गए, तीन हो गए, ठीक है, यहाँ पर कितने हो गए, तीन। इसके बाद और देखो गौर से, और देखने जाओगे तो एक त्रिभुज तो ये वाला मिल जाएगा, ठीक है, ये वाला, दूसरा इसके अपोजिट ये मिल जाएगा, ठीक है, तो तीन के बाद चार ये हो गया, पांच ये हो गया, ठीक है। इसके बाद आगे और त्रिभुज मिलेंगे, कौन से, देखो एक तो छठवें नंबर का ये मिलेगा, ठीक है, और सातवें नंबर का यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है, ये वाला, ये सातवें नंबर का। और प्यारे दोस्तों मैं आपको बता दूं, सात के अलावा इस आकृति में एक भी त्रिभुज नहीं है। टोटल जो त्रिभुजों की संख्या आएगी विकल्प नंबर एक सात आ जाएगी, ठीक है, सात आ जाएगी। अब आप बोलेंगे सर ये आकृति जो आपने सिखाई है ये ऐसी यहां पर भी तो बन रही है, ये वाली ये भी तो बन रही है। मैं कहूंगा दोस्त नहीं बन रही है। क्यों नहीं बन रही है, गौर से देखो, मैंने सात गिनवा दिए हैं। इसके बाद अगर गौर से देखोगे, देखो ये तो टच कर ही नहीं रहा है, ये टच नहीं कर रहा है। उसके बाद यहां से जो आकृति है ये कैसे भी अलग अलग टच नहीं कर रही है, इस कारण नहीं बनेगी। और आप बोलेंगे ये अलग कॉर्नर, ये भी नहीं, चूंकि यहां से टच नहीं कर रहा है, ये पूरा टच करना चाहिए तब बनता। दोनों कॉर्नर में नहीं बनेगा, केवल और केवल इसमें जो त्रिभुज बनेंगे वो सात होंगे, जो अभी हमने काउंट करवा दिए हैं। आप वीडियो में थोड़ा सा रिवर्स जाएंगे, आपको सारे के सारे त्रिभुज मिल जाएंगे, ठीक है। अगले प्रश्न में आ जाइए। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर नाइन, एक बेहतरीन सा प्रश्न है कथन और निष्कर्ष से संबंधित, यानी कि न्याय और निगमन। कहा गया है सभी मिट्टी गहरी है, तो जितनी भी मिट्टी है मैं बना देता हूं, जितनी भी एम फोर मिट्टी है वो सारी की सारी क्या है, वो सारी की सारी जी फोर गहरी है, जी फोर गहरी है, इस बात को याद रखेंगे। इसके बाद प्यारे दोस्तों बोला है कुछ गहरी हरा है, तो कुछ गहरी को मैंने क्या बना दिया, इतना इतना सा जो गहरी का पार्ट होगा ये क्या हो जाएगा, हरा हो जाएगा, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। एच फोर हरा, एम फोर मिट्टी, जी फोर गहरी, एच फोर हरा। अब कह रहा है कोई हरा मैदान नहीं है। दोस्तों यहां पर हमें क्या करना पड़ेगा, हरा की जो लड़ाई होगी, हरा की जो लड़ाई होगी वो किससे करवानी है, वो करवानी है मैदान से। तो कोई भी हरा एम फोर मैदान नहीं है, सॉरी एम फोर नहीं, इसको ऐसा लिख देते हैं मैदान, चूंकि हम एम फोर मिट्टी बना चुके हैं, ठीक है। तो कोई भी हरा क्या नहीं है, मैदान नहीं है, मैदान और हरे की आपस में लड़ाई है। इसके बाद अब गौर से देखो, यहाँ पर अगर गौर से देखने जाओगे, यहाँ पर गौर से देखने जाओगे तो आप बोलोगे कुछ कुछ गहरी मिट्टी है, मुझे बताओ कुछ गहरी का पार्ट मिट्टी में आ रहा है, आप बोलेंगे हाँ आ जाएगा। कैसे आ जाएगा? गहरी जी फोर गहरी और अंदर एम फोर मिट्टी, तो बाहर से अंदर की ओर जब जाते हैं, गौर से देखो ये जो आकृति बनी है ये जी फोर गहरी के लिए जो बनी है, ये जब इसमें हम बाहर से अंदर की ओर जाएंगे, कहां से, यहां से जब बाहर के अंदर की ओर जाएंगे तो कुछ वाला पार्ट हमेशा सही होता है प्यारे दोस्तों, कुछ वाला पार्ट क्या है, हमेशा सही होता है, इस बात को याद रखेंगे, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। अब देखो, अब निष्कर्ष नंबर दो को पढ़ो प्यारे दोस्तों, यहां से आप लोगों पर गलती हो सकती है, ठीक है। निष्कर्ष नंबर दो को पढ़ेंगे, बोला गया है कुछ गहरी मैदान नहीं है। मुझे बताओ कुछ जी फोर गहरी एम फोर मैदान नहीं है, आप बोलेंगे नहीं है, वो तो साफ साफ दिखाई दे रहा है कुछ गहरी मैदान नहीं है। लेकिन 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 यहां पर आपने अभी एक निष्कर्ष जो पीछे पड़ के आए गए वो छोड़ दिया। कैसे? कहा है कोई भी हरा मैदान नहीं है। निष्कर्ष माफी चाहेंगे, कथन जो कथन नंबर तीन है उसमें बोला है कोई भी हरा मैदान नहीं है, हरे का जितना भी पार्ट है, गौर से देखो ये ये हरे का जितना भी पार्ट है ये क्या नहीं है, मैदान नहीं है। अर्थात ये जो गहरी है ना, गहरी का जो इतना इतना सा पार्ट आ रहा है, ये वाला, ये वाला पार्ट जो मैं डार्क करने जा रहा हूं, ये वाला पार्ट, ये गहरी का पार्ट कभी भी मैदान नहीं बनेगा। गौर से देखो, कुछ गहरी मैदान नहीं है, अर्थात ये जो गहरी दिखाई दे रही है ये वाला पार्ट, ये वाला गहरी का पार्ट कभी भी मैदान नहीं बनेगा। और निष्कर्ष नंबर दो हमारा सही हो जाएगा कि कुछ गहरी मैदान नहीं है। कुछ गहरी मतलब इतनी इतनी सी जो गहरी है वो मैदान नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसकी लड़ाई जो है मैदान की हरे से है, तो यहां पर ये वाला मैदान कभी भी इसके पास नहीं आएगा, इस कारण हमारा दूसरा वाला सही है। गौर से समझ लेना है प्यारे दोस्तों, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। ज्यादा अच्छा अगर एग्जामिनर क्वेश्चन बनाएगा तो यहां से बना देगा। और दोस्तों आपका जो उत्तर बनेगा इस प्रश्न का, बोथ कंक्लूजन आर राइट, यानी कि निष्कर्ष नंबर एक और निष्कर्ष नंबर दो दोनों ही अनुसरण करते हैं, लेकिन विकल्प नहीं दिया है भाई, विकल्प ही नहीं दिया एग्जामिनर ने। निष्कर्ष नंबर एक और निष्कर्ष नंबर दो दोनों ही अनुसरण करते हैं, तो यहां पर एक ई नंबर का ऑप्शन बना के लिखो बोथ आर राइट. क्या लिखोगे? बोथ, बोथ आर राइट, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे, बोथ आर राइट दोनों सही है, विकल्प नंबर ई, ठीक है। अगले प्रश्न में आ जाओ। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर दस, बोला गया है सांड, जानवर और मांसाहारी। तो प्यारे दोस्तों गौर से देखो, इसके लिए जो आरेख आएगा, सबसे पहले आरेख मैं बनाऊं अगर सांड का तो कोई दिक्कत? आप बोलेंगे नहीं दिक्कत है। यहां पर एस फोर बना देंगे हम सांड, और सांड जो होगा वो किसके अंतर्गत आएगा? आप बोलेंगे सर जानवर के अंतर्गत। तो ये जो पार्ट होगा वो किसके लिए होगा? भैया जानवर के लिए होगा। मुझे ये बताओ क्या कोई ऐसा जानवर है जो मांसाहारी होता है? आप बोलेंगे सर कोई क्या है, बहुत सारे ऐसे जानवर होते हैं, शेर है, चीता है, भालू है, ये सारे के सारे मांसाहारी होते हैं। तो भैया जानवर में, जानवर का कुछ पार्ट जो होगा, इतना इतना सा जो पार्ट होगा, इतने हिस्से में जो जानवर आते होंगे वो कैसे होंगे? वो भैया मांसाहारी होते होंगे। कैसे होंगे? मांसाहारी होंगे, इस बात को याद रखेंगे। तो दोस्तों आरेख जो बनेगा वो कुछ इस तरीके का बनेगा, गौर से देख लो।
एक आरेख होगा जो कि सांड को दर्शाएगा, वो जानवर के अंतर्गत आएगा और जानवर में कुछ जानवर एम फोर मांसाहारी हो गए, तो ये एस फोर सांड, ये जे फोर जानवर हो जाएगा, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। ये जे फोर जानवर हो गया और ये हमारा क्या हो गया, एम फोर मांसाहारी। तो ऐसी आकृति कहाँ पर है? ये जो आकृति है देखो विकल्प नंबर डी में है। प्यारे दोस्तों गौर से देख लो, सांड का संबंध मांसाहारी से नहीं बनेगा क्योंकि सांड कैसा होता है, शाकाहारी होता है। विकल्प नंबर डी हमारा सही उत्तर बनेगा, इस बात को याद रखेंगे। अगले प्रश्न में आइए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह बोला गया है दोस्तों निम्नलिखित प्रश्न में सही दर्पण छवि ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों जब भी आपको ना बताए कि दर्पण कहां पर रखा है तो हमेशा रख लो दाईं ओर। कहां पर? हमेशा दाईं ओर रख लो जब भी ना बताए कि दर्पण कहां पर रखा है। तो मैंने इस दर्पण को कहां पर रखा, दाईं ओर रखा। दाईं ओर रखने के बाद मुझे दर्पण छवि ज्ञात करनी है। तो भैया सबसे पहले तो ये एक तरह का डब्बा आएगा, ठीक है। उसके बाद इस डब्बे में होगी एक घड़ी जो हमारी दर्पण प्रतिबिंब को सही सही बताएगी, ठीक है। इसके बाद क्या करना है, कुछ पॉइंट होंगे, जैसे ऊपर का पॉइंट, एक मिनट, जैसे हमारा ऊपर का पॉइंट, नीचे का पॉइंट, ये जो हमारा पॉइंट है और ये पॉइंट ऊपर का हो जाएगा। देखो इसको अगर गौर से देखेंगे इस तरह से, इस तरह से अगर देखेंगे तो गौर से देखो प्यारे दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको एक ट्रिक बता देता हूँ। ट्रिक ये है कि यहाँ पर अगर 12 बजे हैं, जो हमारा दर्पण प्रतिबिंब पूछा गया है जिसका, यहाँ पर अगर 12 बजे हैं तो नीचे 6 बजे होंगे, लेफ्ट हैंड में 9 बजे होंगे, राइट हैंड में 3 बजे होंगे। जबकि यही जब दर्पण छवि में बनेगा तो लेफ्ट हैंड में आपका 3 बन जाएगा। क्योंकि हमने बताया था दर्पण अगर राइट है तो प्रतिबिंब में जाकर के क्या बन जाएगा, लेफ्ट बन जाएगा। क्योंकि देखो ये यहाँ पर राइट है तो प्रतिबिंब में जाके कहाँ बन गया, लेफ्ट बन गया, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। ये मैं पिछले कई दिनों से बता रहा हूँ आपको। इसके बाद जो राइट है, जो हमारा लेफ्ट है वो तो राइट हो गया, और जो राइट है वो कहाँ हो जाएगा, वो लेफ्ट में हो जाएगा, इस बात को याद रखेंगे। तो यहाँ पर नौ आ जाएगा, ऊपर नीचे का सेम टू सेम रहेगा, ऊपर बारह है तो नीचे भी कितना रहेगा भैया, छः रहेगा, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। इसके बाद अब देखो यहाँ पर हमें सुइयां बनानी है। क्या बनानी है, इसके बीच में पहले नंबर दे दो, ये इस तरह के कुछ नंबर थे, ठीक है, इस तरह के हमारे पास कुछ नंबर थे, इनको भी याद रखेंगे, ठीक है, ये हमारे पास कुछ नंबर थे। इसके बाद अब सुई देखो, यहाँ पर अगर गौर से आप देखेंगे, यहाँ पर देखेंगे ये वाली घड़ी में जो दर्पण प्रतिबिंब नहीं बनाया, मतलब एक्स नाम की घड़ी में, गौर से देखो छह के बाद आता है सात, सात के बाद दोस्तों आपके पास क्या दे रखी है, घड़ी की सुई दे रखी है। सात के बाद तो छह के बाद सात आना चाहिए। अगर मैं मान लेता हूं कि सेंटर यहां पर है तो यहां से छह के बाद सात, सात को पार करती हुई एक घड़ी की सुई बनेगी, ठीक है, गौर से देख लो, सात को पार करती हुई घड़ी की सुई बनेगी। एक मिनट यार, सात को पार करती हुई कुछ इस तरह की घड़ी की सुई आएगी। जबकि गौर से देखना है, जबकि हमारी जो मिनट की सुई होगी वो दो को पार करते हुए जाएगी, दो को पार करते हुए तो कुछ इस तरह से, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। अब गौर से देख लो प्यारे दोस्तों, यहां पर ऐसी आकृति कहां पे है, ये जो, ये जो हमें दे रखी है, ये जो दर्पण, ये जो छवि दे रखी है जो भी हमने बनाई है, ये कहां पर दे रखी है, देखो भैया इसकी दिशा दूसरी है घंटे वाली सुई की, मिनट वाली सुई की देखो यहाँ पर दिशा नीचे आ रही है, ये गलत है, पहला वाला तो हो गया गलत। उसके बाद देखो उसके बाद देखने जाओगे, यहाँ पर देखो ये घड़ी की जो सुई है ये आठ के बाहर जा रही है, सी में आठ के बाहर जा रही है, जबकि डी में एज it is आकृति बनी है जो हमने अभी बनाई है, जो हमने अभी बनाई है। चाहो तो इसको इससे मिला लो, गौर से देखते जाओ प्यारे दोस्तों, आप लोग चाहो तो इसको इससे मिला लो डी नंबर से, एज it is बनी होगी, एज it is बिल्कुल सेम टू सेम, ठीक है। इस तरह से हमारा उत्तर आएगा कौन सा भैया, विकल्प नंबर डी, ठीक है। चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न बोला गया है, निम्नलिखित प्रश्न में सन्निहित आकृति ज्ञात कीजिए। सन्निहित आकृति का मतलब होता है प्यारे दोस्तों छिपी हुई आकृति। क्या होता है? छिपी हुई आकृति। ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा एग्जामिनर पूछता है। तो छिपी हुई आकृति मतलब ऐसी आकृति जो होगी एक्स नाम की, ये कहीं ना कहीं इन चार विकल्पों में छिपी होगी। तो दोस्तों बताओ कहां पर मिल जाएगी एक्स नाम की आकृति? गौर से देखो विकल्प नंबर ए को, विकल्प नंबर ए में ही मिल जाएगी, विकल्प नंबर ए में ही मिल जाएगी। तो इस प्रश्न का जो उत्तर बनेगा वो क्या बनेगा? विकल्प नंबर ए बनेगा, ठीक है। अगले प्रश्न में आ जाओ। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर तेरह है। क्वेश्चन नंबर तेरह में बोला गया है निम्नलिखित प्रश्न में कौन सा विकल्प विषम है। तो गौर से देखो प्यारे दोस्तों, ज्यादा समय व्यर्थ नहीं करेंगे। यहां पर अगर गौर से देखेंगे विकल्प नंबर ए में, ए नंबर को देखेंगे तो दोस्तों चार त्रिभुज हैं, उसके साथ साथ में चार हमारे पास प्लस दे रखे हैं, ठीक है। चार ही त्रिभुज हैं और चार ही प्लस हैं, ठीक है। इसके बाद यहां पर अगर गौर से देखेंगे विकल्प नंबर बी में, विकल्प नंबर बी में तो देखो पांच त्रिभुज, एक दो तीन चार और पांच त्रिभुज हैं, तो इसके लिए पांच प्लस दे रखे हैं, जितने त्रिभुज उतने ही प्लस, ठीक है। इसके बाद यहां पर देखो सी में एक दो तीन चार पांच, तो पांच त्रिभुज, पांच यहां पर क्या हो जाएंगे आपके प्लस हो जाएंगे, ठीक है। इसके बाद डी नंबर में देखो भैया दो त्रिभुज, एक दो त्रिभुज जबकि तीन प्लस, दो त्रिभुज जबकि कितने प्लस, तीन प्लस। इसका मतलब क्या है, त्रिभुज के अनुपात में जो प्लस है उनकी संख्या समान नहीं है। इसका मतलब विकल्प नंबर डी क्या है साथियों, विषम है, ठीक है। क्या है, ऑड है, इस बात को याद रखेंगे। तो क्या गलत बनेगा यहां पर डी नंबर। ई को देखेंगे तो देखो तीन त्रिभुज हैं और तीन ही प्लस हैं, इस तरह से तो ई वाला भी सही है, जितने त्रिभुज उतने ही प्लस होने चाहिए, जबकि विकल्प नंबर डी में तो तीन प्लस हैं, दो ही त्रिभुज है, इस कारण विषम है, ठीक है। अगले प्रश्न में आ जाइए, क्वेश्चन नंबर चौदह को देखेंगे। प्यारे दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आप सभी के लिए, कथन और कार्यवाही से रिलेटेड। एक बार अच्छे से पढ़ेंगे और एक बार में ही इसका उत्तर समझने का प्रयास करेंगे। बोला है औद्योगिक अपशिष्टों और ऑटोमोबाइल निकास के माध्यम से शहर में प्रदूषण के स्तर में किसी तरह की वृद्धि से निवासियों में एक गंभीर समस्या पैदा हो जाएगा। बोला गया है औद्योगिक और औद्योगिक अपशिष्टों, यानी कि जो उद्योग धंधे होते हैं वहां से निकलने वाले अपशिष्ट, ठीक है। और कह रहा है ऑटोमोबाइल निकास, यानी कि जो ये वाहन चलते हैं ऑटोमोबाइल निकास के माध्यम से शहर में प्रदूषण के स्तर में किसी भी तरह की वृद्धि से निवासियों के लिए एक गंभीर खतरा पैदा हो जाएगा। तो क्या कार्रवाई कर सकते हैं उसके लिए, कार्रवाई नंबर एक कह रहा है शहर में सभी कारखानों को तुरंत बंद कर देना चाहिए। भैया केवल कारखानों से क्या कचरा निकल रहा है, उसने बोला है ऑटोमोबाइल निकास भी होना चाहिए, तो ये वाला तो गलत हो गया, पहली तो कार्रवाई गलत। उसने बोला है सभी शहर में जितने भी कारखाने हैं तुरंत बंद कर दें, तो भैया कारखाने से अगर बात थोड़ी ना चल रही है, बात तो चल रही है ऑटोमोबाइल से भी, तो ये तो गलत हो गया। कह रहा है ऑटोमोबाइल को दिन में चार घंटे से अधिक सड़क पर रुकने की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए। भाई केवल चार घंटे, चौबीस घंटे में केवल चार घंटे कह रहा है कि सड़क पर ना निकलने दो, चार घंटे, चार घंटे से अधिक मतलब केवल चौबीस घंटे में चार घंटे से निकलने दो, उसके बाद ना निकलने दो ऑटोमोबाइल वालों को। भैया चार घंटे में क्या उनका खर्चा चल पाएगा ऑटोमोबाइल वालों का? तो ऐसा भी नहीं करेंगे, ठीक है, ये भी कार्रवाई हमारी उचित नहीं होगी, ये भी अनुचित है, गलत हो जाएगी। उसने बोला है सरकार को कारखानों, ऑटोमोबाइल को नए लाइसेंस के मुद्दे पर प्रतिबंधित करना चाहिए। देखो प्यारे दोस्तों, गौर से देखो, कथन में बोला है औद्योगिक अपशिष्ट और ऑटोमोबाइल, तो मतलब दोनों के दोनों जिस कार्रवाई में होंगे वो हमारा सही होगा। देखो पहली वाली कार्रवाई में केवल कारखाने बोला गया है, दूसरे वाले में केवल ऑटोमोबाइल बोला गया है, जबकि तीसरी वाली कार्रवाई में उसने बोला है सरकार के कारखाने और ऑटोमोबाइल को नई लाइसेंस मुद्दे पर प्रतिबंध करना चाहिए। तो भैया यहाँ पर दोनों में कार्रवाई हो रही है, दोनों कथन के अनुसार दोनों में कार्रवाई होगी, तो हम बोलेंगे केवल तीन नंबर की कार्रवाई की जाएगी। क्या बोलेंगे? केवल तीन नंबर की कार्रवाई की जाएगी, जिससे क्या होगा, एक जो गंभीर समस्या पैदा हो रही थी निवासियों में, उससे खतरा टाला जा सकता है। विकल्प नंबर सी सही है। अगले प्रश्न में आ जाओ, क्वेश्चन नंबर यहां पर देखेंगे पंद्रह को। बोला गया है साथियों निम्नलिखित प्रश्न में लुप्त संख्या ज्ञात करो। लुप्त संख्या बतानी है, जल्दी से बता दो क्या हो जाएगा इसका सही जवाब। जल्दी से आप लोग बता सकते हैं, मुझे बताने का प्रयास करो। तो गौर से देखो, सबसे पहले मैं बिना समय को व्यर्थ किए बताता हूं। यहां पर इसे एक नंबर मान लो, इसे मान लेते हैं दो नंबर, और इसे हम मान लेते हैं तीन नंबर, ठीक है, ये हमारी थर्ड नंबर की हो जाएगी, तीन नंबर। अब गौर से देखो प्यारे दोस्तों, हमें क्या करना है, सामने सामने की संख्या का गुणा करना है। जैसे पांच का संख्या में दो में गुणा कर देंगे तो हम करेंगे पांच गुणा में दो, ठीक है, पांच गुणा में दो कितना होता है, आप बोलेंगे सर पांच दूना दस, ये तो कक्षा दो का बच्चा बता देगा। उसके बाद तीन का गुणा एक में, तो क्या करेंगे तीन गुणा में एक, तो तीन एकम तीन हो जाएगा। दोनों को जोड़ो कितना, तेरह आ रहा है, हाँ सर तेरह आ रहा है, मिडिल में दे रखा है, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। सामने सामने की संख्याओं को आपस में जोड़ लो, दो को जोड़ेंगे पांच से और तीन को एक से, इनका सॉरी जोड़ेंगे नहीं गुणा करेंगे, माफी चाहेंगे, जोड़ेंगे नहीं गुणा करेंगे, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। अब देखो यहां पर नंबर तीन में देखते हैं, नंबर तीन में क्या चल रहा है, चार तिया बारह, क्या दोस्तों हो रहा है, चार गुणा में तीन तो कितना हो जाएगा दोस्तों, बारह हो जाएगा। सामने सामने का पांच के सामने कौन है, एक, पांच गुणा में एक तो पांच एकम पांच, क्या बारह पांच सत्रह होता है, हाँ सर बारह पांच सत्रह होता है, मिडिल में दे रखा है। अब दोस्तों यही लॉजिक हम लगा देंगे यहाँ पर, कहां पर, इसके बीच में, तो बीच वाला लॉजिक हमारा आ सकता है। सामने का सामने छह का गुणा चार में, तो छह गुणा चार भैया छह चौके चौबीस, कितना होता है छह चौके चौबीस, पांच का गुणा एक में पांच एकम पांच, तो पांच गुणा एक बराबर में पांच एकम पांच, दोनों को जोड़ेंगे, क्या उनतीस दे रखा है साथियों, जल्दी से बताओ, दोनों को जोड़ने पर क्या उनतीस दे रखा है, हाँ सर उनतीस दे रखा है, विकल्प नंबर डी में। विकल्प नंबर डी इस क्वेश्चन मार्क का स्थान ले लेगा, क्या आएगा क्वेश्चन मार्क बराबर हम बोलेंगे सर उनतीस आएगा। और प्यारे दोस्तों उनतीस, ये जो क्वेश्चन था पंद्रहवें नंबर का जिसका उत्तर उनतीस है, ये आज की क्लास का अंत।